हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Storage Class की। जानेंगे Storage Class क्या है और कितने तरह के Storage Class होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे Storage Class की, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, जब भी आप इस तरह से लिखते हैं int a is equal to five, तो यहाँ पर आप तीन चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं। सबसे पहले आप ये बता रहे हैं कि ये इसका डाटा टाइप क्या है, ठीक है। सेकंड आप ये बता रहे हैं जो वेरिएबल का नेम क्या है, ठीक है। थर्ड आप ये बता रहे हैं कि इसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। एक और चीज़ स्टोर करके रखता है जिसे हम कहते हैं Storage Class. अब Storage Class आपकी मेनली क्या होती है, चार टाइप की होती हैं, ठीक है। पहला आपका आता है Auto, ठीक है। सेकंड आपका आता है एक्सटर्नल, ठीक है। थर्ड आपका आता है स्टैटिक, ठीक है। फोर्थ आपका आता है रजिस्टर, ठीक है। देखिए एक्सटर्नल और स्टैटिक के बारे में पहले ही आपको बता चुका हूँ, ठीक है। वीडियो का लिंक यहाँ पर फ्लैश हो रहा होगा आई बटन पे, वहाँ से क्लिक करके देख लीजिएगा, ठीक है। एक्सटर्नल वेरिएबल किस तरह से बिहेव करते हैं, किस तरह से काम करते हैं, थोड़ा मैं अभी यहाँ पर भी एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है, इस वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको एक प्रोग्राम रन करके दिखाया था, ठीक है। जब मैं स्कोप्स पढ़ा रहा था तो वहाँ पर मैंने दोनों स्कोप बताए थे, एक्सटर्नल वेरिएबल, ठीक है, एक्सटर्नल किस तरह से यूज़ होता है, और दूसरा स्टैटिक। यहाँ पर मैंने फिबोनाची नंबर का एक कोड भी लिया था। अभी मैं इस प्रोग्राम में दोबारा आऊँगा, ठीक है, एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि Storage Class है क्या एक्चुअली में। तो देखिए Storage Class चार टाइप की होती है, मैंने ये तो बता दिया। अब Storage Class में डाटा क्या सेव होता है, ठीक है। तो देखिए Storage Class में जो डाटा सेव होता है वो चार तरह का डाटा सेव होता है। सबसे पहले हर एक हर एक में, ठीक है, जैसे Auto में इसमें भी चार चार डाटा सेव होंगे, चार तरह के डाटा, और स्टैटिक में भी और रजिस्टर में भी। अब ये चार डाटा होते क्या हैं, ठीक है, मेनली चार तरह के होते हैं, ठीक है। सबसे पहला तो ये होता है डिफ़ॉल्ट वैल्यू, कि अगर आप कोई वैल्यू ना दें, अगर मैं यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं देता हूँ, ठीक है, यहाँ से इस वैल्यू को हटा देता हूँ, तो इस केस में इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होगी, ठीक है, क्या वो गार्बेज वैल्यू होगी, क्या वो जीरो होगी, ठीक है। सेकंड हम लोग बात करेंगे कि इसका स्कोप क्या होगा, ठीक है। थर्ड हम बात करेंगे इसकी लाइफ टाइम क्या होगी। फोर्थ लोकेशन। डिफ़ॉल्ट वैल्यू और लोकेशन तो आपको समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं स्कोप क्या और लाइफ टाइम की। वैसे स्कोप की बात मैं पहले भी कर चुका हूँ कि किसी भी वेरिएबल का स्कोप क्या होता है वो डिपेंड करता है कि उसकी Storage Class क्या है। जैसे कि Auto में, ठीक है, Auto में क्या होता है, जब आप इस तरह से लिखते हैं, ठीक है, जैसे आप लिखते हैं इंट ए, तो ये भी क्या है, इसका Storage Class क्या है, Auto है, ठीक है। ऑटोमेटिकली आपको लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप लिख रहे हैं Auto और आप नहीं लिख रहे हैं Auto तब भी बात बराबर ही है, सेम ही होता है, ठीक है, क्योंकि ऑटोमेटिकली यही असाइन होता है। आपको ये लिखना पड़ता है एक्सटर्नली, स्टैटिक और रजिस्टर, ये तीन जो Storage Class है वो आपको बतानी पड़ेंगी लिख के, लेकिन Auto आपको लिखना नहीं पड़ता है। अगर आप लिखेंगे तब भी गुड है, नहीं लिखेंगे तब भी गुड है। तो अभी तक जितने भी हमने कोड लिखे, जब जब भी हम इस तरह से लिख रहे थे इंट ए, तो यहाँ पर ये किस Storage Class का था, Auto का था, ठीक है। ऑटोमेटिक के लिए शॉर्ट में ऑटो यूज़ करते हैं। अब देखिए ऑटोमेटिक में क्या होता है, ऑटोमेटिक में सबसे पहले का स्कोप क्या होता है, उसके ब्लॉक के अंदर तक होता है या उसके फंक्शन के अंदर तक होता है। अब देखिए ब्लॉक कहने का क्या मतलब है और फंक्शन कहने का क्या मतलब है, ठीक है, ये समझते हैं सबसे पहले। Let us suppose कीजिए आपने कोई प्रोग्राम बनाया, ठीक है, यहाँ पर आपने मेन बनाया, ठीक है, मेन लिखा, यहाँ पर आपने इस तरह से करली बेसिस में कोई ब्लॉक लिख दिया, ब्लॉक बना दिया। ब्लॉक बनाने के लिए क्या करना है आपको, सिर्फ करली बेसिस लगाने, वो ब्लॉक बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपने एक वेरिएबल असाइन कर दिया int a is equal to five, फिर इसको आपने प्रिंट करवा दिया, ठीक है, सूडो कोड में लिख रहा हूँ, ठीक है, प्रिंट एफ, ठीक है, ए, आपने ए को प्रिंट, प्रिंट करवा दिया। अब ये मत कीजिएगा कमेंट में कि इस तरह से कोड नहीं लिखते हैं, वो मुझे पता है, लेकिन मैं सूडो कोड में लिख रहा हूँ कि इतना बड़ा कोड कौन लिखे, ठीक है। तो ये मैंने ब्लॉक बनाया, ठीक है। सेकंड मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने क्या किया, एक फंक्शन को कॉल करवाया, ठीक है, फंक्शन को कॉल करवाया और मैंने यहाँ पर फंक्शन इसको डिफाइन कर दिया, यहाँ पर नया फंक्शन फन नेम से ही है उसका फंक्शन, ठीक है। यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर मैं ये क्या कर रहा हूँ, मैंने एक और वेरिएबल लिया ए नेम से, जिसकी वैल्यू मैंने टेन दी, ठीक है, जिसको मैंने यहाँ पर से प्रिंट करवा दिया, ठीक है, प्रिंट एफ कमांड लेके यहाँ पर मैंने प्रिंट करवा दिया। तो यहाँ पर देखिए जो ये ए है इसका जो स्कोप है, ठीक है, मतलब स्कोप मतलब कहने का मतलब है कि इसको कहाँ कहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं इसके बाद, ठीक है, इस ब्लॉक के बाद डायरेक्ट ऐसे लिख दूं प्रिंट एफ ए, प्रिंट करवाओ ए को, तो यहाँ पर क्या वैल्यू देगा, सबसे पहले ये तो वैल्यू दे देगा पाँच, क्यों? क्योंकि ये अपने स्कोप में देखेगा, मतलब ये देखेगा कि मेरा जो ब्लॉक है वहां पर है ए, इसको मिल जाएगा ए, तो ये पाँच प्रिंट करके दे देगा। तो यहाँ पर जब मैं ये प्रिंट एफ लिखूंगा, ठीक है, ए को प्रिंट करवाऊंगा जब मैं, तो ये ढूंढेगा कहाँ पर है ए, तो इसको अपने ब्लॉक में ए मिल ही नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने ए डिक्लेयर ही नहीं किया है। तो अब आप कह सकते हैं तो ये, ये फाइव नहीं प्रिंट, फाइव नहीं प्रिंट करेगा, तो ये नहीं करेगा फाइव प्रिंट, क्योंकि इस ये जो ए है ना, इसकी जो स्कोप है सिर्फ इसी दो ब्लॉक तक है, ठीक है, इसके बाहर नहीं है, इसके बाहर इसको हम एक्सेस नहीं कर पाएंगे। जैसे ही देखिए ब्लॉक स्टार्ट हुआ, आपने int a is equal to इसको फाइव मिला, ठीक है, तो इसने ए एक वेरिएबल लिया जिसमें फाइव इसने स्टोर कराया। जैसे ये ब्लॉक खत्म होगा, जैसे इसको करली बेसिस क्लोज मिलेगा, क्लोज करली बेसिस मिलेगा, तो इसको ये हटा देगा, यहाँ से फ्री कर देगा इसको, ठीक है। यहाँ पर ऐसा कोई वेरिएबल नहीं है ए नाम का जो एग्जिस्ट करता हो अब, ठीक है। उसी तरह से फंक्शन में भी होगा, फंक्शन के अंदर इसकी जो बॉडी है ना, ये ए है जो मैंने लिखा है, ठीक है। अगर मैं इस ये फंक्शन को यहाँ पर थोड़ा और अच्छे से डिफाइन करता हूँ, जैसे मैंने फंक्शन बनाया, ठीक है, इसकी बॉडी यहाँ पर से स्टार्ट हुई, यहाँ पर लिखा मैंने इंट ए, ठीक है, इज इक्वल टू फाइव, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर इसको यहाँ पर प्रिंट करवा रहा हूँ, प्रिंट ए करवाया मैंने, ठीक है, प्रिंट ए करवाया, इसको फिफ्टी दे देते हैं वैल्यू, तो ये मुझे फिफ्टी प्रिंट करके दे देगा, ठीक हो गया। फिर मैंने यहाँ पर एक फॉर का लूप लगाया, ठीक है, फॉर का, फॉर का लूप लगाया, ठीक है, मैं इसको पांच बार चला रहा हूँ, ठीक है, फॉर के लूप को, और इस फॉर के लूप के अंदर मैंने यहाँ पर क्या करा, ए को प्रिंट करवाया, प्रिंट करवाया ए को। तो अब मुझे आप ये बताइए कि ये ए क्या प्रिंट करके देगा? अगर पाँच बार फॉर का लूप लगा रहा तो पाँच बार फिफ्टी प्रिंट करके देगा या नहीं देगा? ठीक है, ये करके देगा। क्यों? क्योंकि जो ये ए है ना, इस, ये इसका जो स्कोप है इस फंक्शन के एंड तक है। अभी तक फंक्शन एंड नहीं हुआ है, देखिए फंक्शन चल ही रहा है अभी, क्योंकि ये जो करली ब्रेसेस है अभी तक क्लोज नहीं हुआ है, फंक्शन का करली ब्रेसेस क्लोज नहीं हुआ है, तो इसका जो स्कोप है यहाँ तक चलेगा। उसके बीच में जितनी बार हम प्रिंट करवाएंगे ए को या एक्सेस करेंगे ए को, तो डायरेक्टली उसे एक्सेस कर लेगा। पहले वो ढूंढेगा ब्लॉक में, ठीक है, उसको ब्लॉक में तो नहीं मिला क्योंकि ये ब्लॉक करली ब्रेसेस लगा हुआ है, ये ब्लॉक है इसका, ठीक है, फॉर लूप का ब्लॉक है ये, इसकी बॉडी है ये, इसकी बॉडी में इसको नहीं मिला तो ये इसको बाहर ढूंढ देगा इसकी बॉडी के बाहर। तो इसलिए मैंने आपको बोला कि जो इसका स्कोप होगा वो ब्लॉक या फंक्शन में होगा, ठीक है। अगर ब्लॉक में मिल जाता है ठीक है, वरना फंक्शन में जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैंने ब्लॉक के अंदर ही मैंने यहाँ पर डिफाइन कर रखा है तो वो उसके बाहर नहीं ढूंढेगा उसको, ठीक हो गया, इतना आपको समझ में आ गया होगा। ये तो बात होगी स्कोप्स की। अब हम बात करते हैं लाइफ टाइम की, ठीक है। लोकेशन आपको पता है, डिफॉल्ट वैल्यू आपको पता ही है, ठीक है। लाइफ टाइम क्या होता है, अब देखिए लाइफ टाइम समझाने के लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, स्टैटिक Storage Class का टाइप लेता हूँ, स्टैटिक। स्टैटिक में क्या होता है, देखिए अगर मैंने यहाँ पर, जैसे कि हम इसको यहाँ पर से अपने कोड से समझाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, आपको उससे आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए जो इसका लाइफ टाइम है और इसका स्कोप है वो दोनों डिफरेंट है। देखिए स्टैटिक मैंने लॉन्ग इंट लिया है, ठीक है, एफ वन और एफ टू। ये एफ वन एफ टू का स्कोप कहाँ पर है, ठीक है, इसकी वैल्यू कहाँ कहाँ एक्सेस कर सकता हूँ मैं, इसकी वैल्यू सिर्फ इस ब्लॉक में एक्सेस कर सकता हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच में, ठीक है। अगर इसके बाद मैं इसको एक्सेस करना चाहूँगा तो नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। ये इसका स्कोप हो गया, ये एफ वन एफ टू का। लेकिन लाइफ टाइम क्या है, लाइफ टाइम का कॉन्सेप्ट क्या है, लाइफ टाइम ये है कि देखिए हम यहाँ पर फिबोनाची सीरीज में क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मैं इसको सिंपल भाषा में आपको समझाऊं तो मैं क्या, क्या कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पर देखिए फिबोनाची एक फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन मैंने यहाँ पर बनाया है, इसके अंदर मैंने स्टैटिक एक हमारा वेरिएबल लिया है। तो यहाँ पर देखिए ये एक बार रन हुआ, ठीक है, यहाँ पर एफ वन की वैल्यू वन हो गई, ठीक हो गया। अब जब ये इसके बाहर चले जाएगा, मतलब ये पूरा कोड रन हो गया, ये पूरे फंक्शन का कोड रन हो गया, तो ये क्या करेगा, अपने मेन फंक्शन में रिटर्न करेगा। मेन फंक्शन पे रिटर्न किया। अब मेन फंक्शन पे मैंने अगर इसको दोबारा से कॉल कर दिया, इसको दोबारा से कॉल कर दिया, तो क्या ये जो ये लाइन है स्टैटिक ये दोबारा चलेगी, ठीक है, नहीं, ऐसा नहीं होगा। एफ वन में यहाँ पर एफ वन पे वैल्यू वन है, मैं इसको इसके अंदर चेंज कर देता हूँ, ठीक है। एफ वन की वैल्यू अब दस हो गई, अब वन से कट के दस हो गई, ठीक है। फिर ये हमारा कोड कंप्लीट हो गया, पूरा कोड कंप्लीट हो गया, और ये क्या कर गया, दोबारा से मेन में रिटर्न कर गया, क्योंकि जो फंक्शन कॉलिंग के बाद जब फंक्शन कंप्लीट हो जाता है तो वो दोबारा मेन में रिटर्न कर जाता है, और मेन में मैंने इसको दोबारा से कॉल कर दिया फंक्शन को, इसी फिबोनाची फंक्शन को दोबारा से कॉल कर दिया, तो क्या फिर से ये दस की वैल्यू वन के हो, वन हो जाएगी? नहीं, ऐसा नहीं होगा।
सिर्फ एक बार चलेगा 10, उसके बाद दोबारा से जब 10 में इंक्रीमेंट होगा तो दोबारा से 10 इंक्रीमेंट हो गया, अगर 20 हो गया तो ये 20 बन जाएगा, ठीक है। ये बार बार ये जो लाइन है आपकी ये एग्जीक्यूट नहीं होगी। इस केस में जो इसकी लाइफ टाइम है वो प्रोग्राम तक की है, जब तक पूरा प्रोग्राम रन नहीं हो जाएगा, ठीक है, जब तक पूरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगा, पूरा हर एक कोड चल नहीं जाएगा, ठीक है, जितनी बार फंक्शन कॉल होना उतनी बार फंक्शन कॉल नहीं हो जाएगा, ठीक है, तो तब तक इसकी लाइफ टाइम बनी रहेगी। तो यहाँ पर जो ये स्टैटिक है ये अपनी वैल्यू, वैल्यू को मेंटेन करते हुए रखेगा। जैसे पहले एफ वन की वैल्यू थी 1, फिर यहाँ पर फंक्शन के अंदर जाके 10 हो गई तो 10 हो गई, फिर फंक्शन के बाहर ये निकल गया, ठीक है, मेन में आ गया, ठीक है, मेन में दोबारा फंक्शन हमारा कॉल हुआ, ठीक है, फिर इसकी वैल्यू 10 से 20 हो गई, फिर, फिर दोबारा से हमारा मेन में चले गया क्योंकि हमारा फंक्शन कंप्लीट हो गया, फिर दोबारा फिबोनाची कॉल हुआ, ठीक है, तो वहाँ पर ये अपनी वैल्यू को मेंटेन करते हुए चलेगा क्योंकि इसकी लाइफ टाइम खत्म नहीं हुई है, ठीक है। लेकिन सिंपल केसेस में क्या होगा, अगर देखिए अगर ये स्टैटिक नहीं होता, ठीक है, अगर जैसे फिबोनाची नेम से हमने बनाया फंक्शन का नेम, ठीक है, और ये स्टैटिक नहीं है, ये सिंपल इंटीजर है, integer I is equal to one, ten है इसकी वैल्यू, फिर मैं इसकी आई की वैल्यू को क्या बोलते हैं इंक्रीमेंट करा दे रहा हूँ, आई मल्टीप्लाई बाई 2 करा दे रहा हूँ, ठीक है, फिर ये बस ये खत्म हो जा रहा है। और फिर, फिर मेन में क्या कर रहा हूँ मैं, 4 बार इसको कॉल करवा रहा हूँ, ठीक है, अपने फिबोनाची फंक्शन को कॉल करवा रहा हूँ 4 बार, ठीक है। तो पहली बार जब कॉल होगा तो इंट आई की वैल्यू 10 हुई, तो ये क्या करेगा, आई की वैल्यू में 10 सेव करा देगा। फिर ठीक है, आई की value two, I into two twenty हुई तो इसको 20 कर देगा, ठीक है। जैसे ये फंक्शन खत्म होगा ना, जैसे ये फंक्शन खत्म होगा ये वैल्यू हट जाएगी, फिर से आई की वैल्यू दोबारा से 10 होगी, ठीक है। लेकिन स्टैटिक के केस में ऐसा नहीं होता है। अगर ये स्टैटिक होता ना, स्टैटिक, तो ये क्या होगा, आई की वैल्यू 10 से 20 हुई होगी पहली बार कॉल करने में, दूसरी बार जब दोबारा कॉल होगा तो यहाँ पर ये वाला जो कोड है वो रन नहीं होगा, सीधे मल्टीप्लाई वाला कोड रन होगा, ठीक है। बार बार वैल्यू इनिशियलाइज नहीं होगी इसमें क्योंकि पहले से ही है इसके पास। इसकी लाइफ टाइम कब तक रहेगी, जब तक हमारे चारों के चारों बार हमने कॉल नहीं कर दिया और फंक्शन पूरा हमारा मेन फंक्शन खत्म हो गया, सारा प्रोग्राम हमारा खत्म हो गया, उसके बाद ही ये हटाएगा, ठीक है, कंपाइलर इस वैल्यू को। ये आप समझ गए होंगे, ठीक हो गया। तो स्कोप और लाइफ टाइम आप समझ गए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपके एक्सटर्नल की, स्टैटिक्स की और रजिस्टर्स की। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.